बिना तेल के पकौड़े। हेलो फ्रेंड्स, मैं एकता आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं बहुत ही टेस्टी हेल्दी बिना तेल के पकौड़े की रेसिपी लेके आई हूँ। ये प, ये पकौड़े बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रिस्पी होते हैं।
तो चलिए बनाते हैं टेस्टी हेल्दी क्रिस्पी पकौड़ा बिना ऑयल के।
तो इस पकौड़े को मैं बेसन और मक्के का, फ्रेश मक्के का मैं बनाऊंगी। तो ये देखिए, सबसे पहले मैं मक्के को ऐसे छील लूँगी। तो ये देखिए, ये बहुत ही ताज़ा मक्का है। तो इस तरह से मैं मक्के को छील के और हम देखिए इस तरह से छील लेंगे और दो हिस्सों में तोड़ लेंगे। तो देखिए, मैं बहुत ही अच्छे से इसको तोड़ के साफ़ कर ली हूँ। सारे रेशे को साफ़ कर लेना है और ये आपको चेक कर लेना है कि एकदम ये जैसे नाखून से दबाएंगे तो एकदम फ्रेश ये मक्का है। तो बस देखिए, इस हाथों से मैं मक्के को तोड़ ले रही हूँ और ये बहुत ही ताज़ा मक्का है। और इसके बीज को हम इस तरह से निकाल लेंगे चाकू की सहायता से। तो बहुत ही इजी तरीका है, आप फटाफट सारे मक्के के बीज को ऐसे निकाल लेंगे। तो देखिए, इस तरह से हम सारे बीज को निकाल के और अब हम इसको मिक्सर के जार में डाल के इसका हम पेस्ट बनाएंगे। ये मैंने तीन मतलब पूरे बड़े मक्के लिए थे, इसको मैंने छील के और इसका इस तरह का पतला पेस्ट बनाना है। तो ये देखिए, इस तरह से हमको पतला पेस्ट बना लेना है। तो ये जो दूसरा वाला बचा था उसको भी हम मिक्सर में ऐसे पीस लेंगे। तो ये देखिए, ये तीन मक्के का इतना पेस्ट मतलब बन गया है। और यहाँ पर देखिए, पकौड़ा बनाने के लिए मैंने प्याज लिया है और नमक लिया है, अजवाइन लिया है, हल्दी लिया है, हरी मिर्च और हरा धनिया है। तो ये देखिए, अब ये जो पेस्ट है इसमें हम ऐड करेंगे। तो पकौड़े तो आपने बहुत ही खाए होंगे, लेकिन आज आपको मैं बिना ऑयल के मैं पकौड़े बनाना बताऊंगी, वो भी एक भी बूंद ऑयल नहीं। तो ये देखिए, मैंने हल्दी डाल दिया, अजवाइन डाल दिया है और ये देखिए नमक डाल दिया है। तो सारे चीज़ हमको मिला लेना है, जैसे आप नॉर्मल आप पकौड़ा बनाते हैं वो करना है। तो ये हेल्दी बनाने के लिए मैंने मक्का ऐड किया है। आप इसमें ओट्स भी ऐड कर सकते हैं इस पकौड़ा को हेल्दी पकौड़ा बनाने के लिए। तो अक्सर लोग सोचते हैं हेल्दी पकौड़ा, हेल्दी पकौड़े के नाम पर लोग को मतलब होता है कि हेल्दी पकौड़ा नहीं हो सकता, लेकिन हाँ, हेल्दी पकौड़ा हो सकता है। तो ये देखिए, इस तरह से मैं जो अब बेसन भी मैं इसमें ऐड कर दी हूँ। और इसका जो बैटर होगा ना ही बहुत ज़्यादा गीला होगा ना ही बहुत ज़्यादा टाइट होगा, इस तरह का आपको बनाना है। तो यहाँ पर देखिए, मैंने गैस ऑन कर दिया है और अपपम पैन जो है मैंने वो लिया है। इसमें मैं देखिए एक भी बूंद तेल नहीं डालूंगी, बिना तेल के मैं बनाऊंगी। तो ये देखिए, मैं इस तरह से सारे बैटर को इसमें पूरे अपपम पैन में मैं इस तरह से भर दूंगी। तो अब हम देखिए, इसमें एक भी बूंद मैंने तेल नहीं डाला है और अब दो मिनट के लिए हम इसको ढक देंगे। तो देखिए, दो मिनट हो चुके हैं और अब हम आपको इस तरह से निकाल के दिखा रहे हैं। तो देखिए दो मिनट में अब ये नीचे से हल्का सा पक चुका होगा। तो अब हम ये चेक करेंगे कि ये पका है कि नहीं। तो ये देखिए इस तरह से हम चेक करेंगे। तो ये जो है नीचे से आपको देखिए बहुत ही अच्छे से सिक चुका है। तो ये देखिए इस तरह से हम सारे जो पकौड़े हैं इसको हम ऊपर नीचे कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको पलट लेंगे। मैं इस पकौड़े में एक भी बूंद मतलब ऑयल नहीं डाली हूँ। तो अब ये देखिए आपको ये करना है कि इसमें तेल नहीं है तो ये जो पीछे वाला हिस्सा है वो उतना अच्छे से नहीं मतलब सिकेगा। तो ये देखिए इस तरह से हमको बस थोड़ा सा दबा लेना है और फिर हमको दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाना है। तो देखिए अब हम चेक करेंगे कि ये पका है कि नहीं। तो देखिए ये दिख रहा होगा कि ऊपर वाला हिस्सा देखिए जो नीचे के लेयर जो अपम पैन के उसमें रहता है तो वो बहुत ही अच्छे से सिक जाता है। तो ये भी पक चुका है, लेकिन अभी आपको लग रहा होगा कि ये मतलब पूरी अच्छे से नहीं पका है। तो हमको इस तरह से इसको ऊपर नीचे कर लेना है फिर से। और ये देखिए इसको बहुत ही अच्छे से सेकना होता है। फिर मैं एक मिनट के लिए इसको ढक के फिर पकाऊंगी। तो ये देखिए एक मिनट फिर हो चुके हैं और अब ये देखिए पकौड़ा बहुत ही अच्छे से पक चुका है। ये देखिए ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है। आप इसमें कोई भी चाकू या कोई नुकीली चीज़ आप लगा के चेक कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। तो ये बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी पकौड़ा होता है। तो ये देखिए इस तरह से हम सारे पकौड़े को निकाल लेंगे। तो देखिए मैंने इसे अपम पैन में बनाया है, एक भी बूंद नहीं तेल डाला है। तो ये देखिए पहला वाला ये जो बैच है मैंने इस तरह से निकाल लिया है। और अब हम जो दूसरा बैच बनाएंगे इसमें हम कुछ बूंदें, बस कुछ बूंदें हम इसमें ऑयल की डाल के आपको दिखाना चाहते हैं कि बिना ऑयल के और अगर आप थोड़ा सा ऑयल डाल दे रहे हैं तो इस दोनों पकौड़े में अंतर क्या होता है। बस इसलिए मैं आपको ये बिना आ, मतलब कुछ बूंदे ऑयल डाल के आपको दिखा रहे हैं पकौड़ा बना के। तो ये देखिए इस तरह से मैंने सारे अपम में पकौड़े भर दिए हैं और इसको हम ढक के पका रहे हैं। तो फिर देखिए एक मिनट हो चुके हैं और हमको देखिए ये इस तरह से हम इसको तुरंत ही पलट लेंगे। तो फटाफट आपको इसको क्या करना है, पलट लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हमको पलट लेना है ताकि जो आ, मैंने कुछ ही बूंद डाले थे ताकि ये जो तेल है ऊपर नीचे दोनों साइड में लग जाए, ताकि दोबारा मुझे इसमें ऑयल नहीं डालना पड़े। क्योंकि ये हेल्दी पकौड़ा है तो इसमें मैं बहुत ही कम ऑयल डालना चाहती हूँ। तो ये देखिए ये एक साइड से आपको दिख रहा होगा कि सीख चुका है। अब मैं इसको तुरंत ही पलट दूँगी।
अप्पम में आप कोई भी चीज़ बनाते हैं तो वो बहुत ही हेल्दी होता है। तो देखिए मैं इसको फिर से ढक के आपको दिखा रही हूँ। तो ये बहुत ही देखिए क्रिस्पी, ये दोनों साइड जब आप कुछ बूंदें इसमें लगाते हैं तो ये दोनों साइड से बहुत ही क्रिस्पी बन के आते हैं। तो ये देखिए ये पकौड़े मैं अब निकाल लूँगी। तो ये पकौड़े बहुत ही हेल्दी पकौड़े हैं और अब हम निकाल ले रहे हैं। देखिए ये टेस्टी हेल्दी पकौड़े बिना ऑयल के रेडी हो चुके हैं। और अब हम इस पकौड़े को आपको तोड़ के दिखा रहे हैं, जिसमें मैं एक भी बूंद ऑयल नहीं डाली थी उसको, और जिसमें मैंने एक बूंद ऑयल डाला था, दोनों को मैं तोड़ के दिखाऊंगी। ये देखिए इस साइड वाले में मैं एक भी बूंद ऑयल नहीं डाली थी और इस साइड वाले में मैंने एक बूंद मतलब ऑयल डाला था अप्पम में। तो ये आप कह सकते हैं कि ये दोनों ही हेल्दी हैं और बहुत ही टेस्टी पकौड़े। तो इस पकौड़े को आपको देख के नहीं कह सकते कि क्या दोनों पकौड़े सेम है। तो ये देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ दोनों पकौड़ों को, सेम दोनों पकौड़े हैं, कोई अंतर नहीं है स्वाद में और ना टेस्ट में। हाँ, थोड़ा सा जो एक साइड है वो थोड़ा सा अगर आप ऑयल डाल देते हैं तो दोनों साइड का क्रिस्पी हो जाता है। तो टेस्टी हेल्दी बिना ऑयल का पकौड़ा एकदम तैयार है। तो अब आप हेल्दी पकौड़ा खा सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी से बना के। तो I hope कि आपको टेस्टी हेल्दी क्रिस्पी पकौड़े की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you friend.